नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। देश का दिल है दिल्ली में और दिल्ली ने सबका दिल लूट लिया है। सबको बधाई। तनाव और नफरत भरे माहौल, गाली गलौज, हिंसा, हमले के खिलाफ जिस तरह से दिल्ली ने मुहर लगाई है, उसके लिए सबको मुबारक। इंसानियत, संविधान और तिरंगे की शान को बुलंद रखने के लिए जिस तरह से दिल्ली के मतदाताओं ने एक साथ दोबारा आपको वोट दिया, उससे एक दूसरे ढंग की नज़ीर, दूसरे ढंग का उदाहरण भारत की राजनीति में हमारे और आपके सामने है। आज आपसे हम बात करेंगे दो मुद्दों पर। दोनों मुद्दे मेरे हिसाब से बहुत अहम हैं। पहला मुद्दा है दिल्ली को मुफ्तखोर कहने की साजिश, और इस साजिश के जरिए क्या हासिल करने की कोशिश भाजपा, मीडिया, जिस मीडिया को आप गोदी मीडिया या MODI मीडिया कुछ भी कह सकते हैं, वह और उसके समर्थक क्या हासिल करना चाहते हैं। कुछ बहुत साधारण से उदाहरण। दिल्ली के मतदाताओं को मुफ्तखोर बताया गया, बताया जा रहा है। जरा से आंकड़े देखिए। 200 यूनिट बिजली मुफ्त देने में इस सरकार को हर साल करीब 1720 करोड़ रुपए खर्च करने पड़े। मुफ्त पानी देने का खर्चा 400 करोड़ के रुपए सालाना है। महिलाओं को मुफ्त यात्रा कराने का खर्च 140 करोड़ रुपए है। यानी जिसे मीडिया और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज मुफ्तखोरी की बात कर रहे हैं, दिल्ली को उसका एडिक्ट बता रहे हैं, उसका कुल बजट अधिकतम भी अगर आप लगा लेंगे तो 2260 करोड़ रुपए के करीब बैठता है और दिल्ली की आबादी 2 करोड़ के करीब। यानी हर व्यक्ति पर अगर आप मानिए कि सब व्यक्ति इसका लाभ उठा रहे हैं तो भी प्रति व्यक्ति पर इसका करीब इस्तेमाल होता है 1130 रुपए। और बात ऐसे हो रही है जैसे दिल्ली सरकार ने सारा खजाना ही दिल्ली के मतदाताओं पर लुटा दिया, और वह भी तब जब दिल्ली सरकार का बजट घाटे का बजट नहीं रहा। वहीं आइए देखते हैं MODI सरकार ने क्या किया। MODI सरकार के नेतृत्व में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने जो कॉरपोरेट की कर्ज माफी की है वह बैठती है करीब one lakh sixty three thousand nine hundred thirty four crore रुपए, और इस पे कहीं हंगामा नहीं होता। वहीं दूसरी तरफ देखिए कि जब MODI सरकार सत्ता में आए थे तब जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स एनपीए जिसे कहा जाता है वह कुल मिलाकर 10 लाख करोड़ था, यानी हमारा जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद, उसका 5%। और इसे जिस तरह से कम किया गया, वह अपने आप में बहुत से सवालों का जवाब छुपाए हुए है। इसमें से चार लाख करोड़ रुपए राइट ऑफ कर दिए गए, यानी उन्हें बट्टे खाते में डाल दिया गया। ये जो पैसा था ये हमारा और आपका पैसा था, जो कॉरपोरेट को इस देश को वापस देना था, जो उसने उधार ले रखा था। इतने हजारों करोड़ रुपए जो देश की संपत्ति थी उसे जब माफ किया सरकार ने, जब Corporate tax माफी की गई, तब कहीं से भी इस देश में कोई हंगामा नहीं होता, कोई नहीं बोलता कि ये उद्योगपति मुफ्तखोर हैं, क्योंकि हमें किसी भी तरह से AMBANI, ADANI और इनकी जो लंबी लिस्ट है इसके हित में काम करने वाली सरकार चाहिए होती है। इसे देश के हित में, देश के विकास के लिए फायदेमंद बताया जाता है। लेकिन वहीं जब गरीब भारतीयों के लिए खर्च होता है तो उसे नॉन प्रोडक्टिव बताया जाता है। जब कोई राज्य सरकार यह बोलती है कि शिक्षा पे खर्च होना चाहिए, स्वास्थ्य पे खर्च होना चाहिए, बिजली पे खर्च होना चाहिए, पानी पे खर्च होना चाहिए, तो बताया जाता है कि वह मतदाताओं को, देश के नागरिकों को मुफ्तखोर बना रही है। दरअसल यह सोच गरीब विरोधी सोच है, जिसे MODI और AMIT SHAH की सरकार ने पूरे बैंड बाजे के साथ बहुत तेजी से, पूरी निर्लजता के साथ आगे बढ़ाया है। MODI सरकार ने अपने पहले कार्यकाल में 2014 से लेकर 19 तक में कुल 6 लाख करोड़ की कर्ज माफी की थी और इसमें किसानों का कर्जा सिर्फ 40-45 हजार करोड़ था। शेष पांच लाख साठ हजार करोड़ पूंजीपतियों का कर्ज था। इसके अलावा इस सरकार ने अपने पहले कार्यकाल में जो कॉरपोरेट कंपनियां हैं उनका चार लाख तीस हजार करोड़ रुपए टैक्स माफ किया। MODI सरकार ने देश के चंद उद्योगपतियों को लगभग 10 लाख करोड़ रुपए का रिबेट दिया, लेकिन यह उद्योगपतियों के लिए मुफ्तखोरी नहीं है, यह सरकार की खैरात नहीं है। यहां मैं आपसे यही कहना चाहती हूं कि सिर्फ दिल्ली ही नहीं, पूरे देश में गरीबों की बुनियादी सुविधाओं को देने के खिलाफ जो माहौल बनाया गया है, दरअसल दिल्ली के मतदाता ने उसके खिलाफ वोट दिया है। जिस तरह से पिछले कुछ सालों में गरीबों को दी जाने वाली सब्सिडी को खराब बताने की कोशिश की गई है, जिस तरह से मनरेगा पे खर्च को कम किया गया, स्वास्थ्य पर खर्च कम किया गया, शिक्षा पे कम खर्च कम किया गया, और इन सब पर कहीं से भी कोई हंगामा, उछल-कूद नहीं हुई, उसके खिलाफ जो नागरिकों में विरोध था वह कहीं ना कहीं हमें इस वोट में दिखाई देता है।
लिहाजा दिल्ली के लोगों ने गरीबों, मतदाताओं के लिए जो ठोस काम किया सरकार ने, उसके पक्ष में वोट दिया और इस वोट की, इस मतदान की इस तरह से विवेचना होनी बहुत ज़रूरी है। तभी जो राष्ट्रीय राजनीति को और राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को बिल्कुल दूसरे मोड़ पर ले जाने की कोशिश है, उसका ठोस कारगर जवाब खोजा जा सकता है। दिल्ली चुनाव परिणाम की तमाम व्याख्याएं हो रही हैं। मेरा बिल्कुल स्पष्ट मानना है कि यह वोट शाहीन बाग के पक्ष में वोट है। शाहीन बाग कोई एक जगह नहीं है, वह एक विचार है। वह विचार है अमन का, वह विचार है जनता के रेजिस्टेंस का, वह विचार है महिलाओं और बच्चों का लोकतंत्र में जो स्पेस हो उसका। वह विचार है कि जब सरकार जनता के पक्ष में काम नहीं करती, जब नागरिकता संशोधन कानून लाती है, जब NRC का खौफ दिखाती है, जब NPR को और तमाम चीज़ों को धर्म के आधार पर दिखाती है, तब जनता किस तरह से काम करती है, किस तरह से काम कर सकती है, आवाज़ उठा सकती है। इसका एक प्रतीक देश में और दुनिया में शाहीन बाग है। यहाँ पर जब हम और आप बात कर रहे हैं, उस समय जो देश की सबसे बड़ी अदालत है सुप्रीम कोर्ट, वहां पर शाहीन बाग में चार महीने के एक बच्चे की मौत पर डिस्कशन चल रहा है। वहां फैसला होने वाला है कि क्या बच्चों को प्रोटेस्ट में शामिल होना चाहिए। इसे लेकर जब जब हम वहां गए शाहीन बाग में, सिर्फ शाहीन बाग में ही नहीं, पटना के सब्जी बाग में या लखनऊ के घंटाघर और उजरियाओं में, वहां महिलाओं का सिर्फ एक सवाल था कि जब औरतें बाहर निकलेंगी तो उनके बच्चे कहाँ जाएंगे? क्या जिनके बच्चे हैं उन औरतों को नौकरी करने, प्रोटेस्ट करने, बाहर आने का अधिकार नहीं है? या किस तरह का कानून इस देश में बनाने की कोशिश हो रही है जहां पर जो महिलाएं हैं, जो बच्चों के साथ हैं, उनकी भूमिका को पूरी की पूरी तरह से पीछे ढकेलने की कोशिश हो रही है। इसका पुरजोर जवाब ये औरतें देख रही हैं। यहां हम आपको ले चलेंगे जहान की मां नाजिया कौसर के पास, जो शाहीन बाग के पास एक बहुत ही गरीब इलाके में झोपड़ी में रहती हैं। तीन बच्चे उनके, जिसमें से सबसे छोटा बच्चा जहान, जो चार महीने का था, उसकी मौत हुई। आइए सुनते हैं कि क्या कहना है नाजिया का इस आंदोलन के बारे में और अपने बच्चे को वहां ले जाने के बारे में।
हम उनतीस तारीख को लास्ट टाइम गए हैं शाहीन बाग वहाँ से हम लौटे हैं साढ़े नौ, पौने दस ऐसे बज रहे होंगे। फिर वहाँ से आने के बाद बच्चे को तेल वेल लगाया अच्छे से खूब, फिर उसको दूध पिलाया, बातें करी बहुत देर तक उनसे, फिर सो गया बच्चा। फिर वो उठे ढाई बजे तो हमारे आदमी ने उन्हें दूध पिलाया, फिर वो बाबू सो गए। फिर उसके बाद अचानक सुबह मैं जब उठती हूँ डर के तो देखती हूँ बच्चा है ही नहीं, बिल्कुल हिल नहीं रहा है। फिर मैं उसे और मेरे आदमी उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं। फिर क्या के वहाँ बटला क्लिनिक लेके गए तो उन्होंने बोला कि जाओ होली फैमिली ले जाओ, मगर हम होली फैमिली नहीं ले जा सकते थे तो हम उसे लेके अलशिफा गए। अलशिफा में ले गए तो उन्होंने कहा, उन्होंने ये कहा कि बच्चा ख़त्म हो गया है। फिर हम रो रहे थे बहुत तो उन्होंने हमारी तसल्ली के लिए फिर उन्होंने चेक करा तो उसकी हार्ट बीट नहीं चल रही थी। फिर उन्होंने पर्चा बना के हमें छुट्टी कर दिया कि बच्चा है नहीं, ले जाइए। फिर हम घर पे आ गए लेके। ये मीडिया बिल्कुल गलत दिखा रही है, हम जो बोलना चाह रहे हैं ये नहीं दिखा के वो अपनी तरफ से कुछ भी बोल रही, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए उन्हें। जो सच बात है वो दिखाओ पब्लिक को। ये नहीं है कि हाँ शाहीन बाग में हम बैठते थे तो हमारी, हम लापरवाह औरत, हमें बताया जा रहा है कि लापरवाह माता पिता, तो हम लापरवाही कैसे कर सकते हैं? हमारा बच्चा था ना वो, और किसी का तो था नहीं जो हम लापरवाही दिखा देंगे। और, और हमसे बर्दाश्त तो खुद ही नहीं होगा अपने बच्चे के लिए, कोई ऐसा देख नहीं सकता है कि जानबूझ के कुछ करे।
यहाँ बात सिर्फ नाज़िया की नहीं है। नाज़िया जैसी जो अनगिनत महिलाएं इस प्रोटेस्ट में आ रही हैं, आज़ादी की दूसरी लड़ाई में शामिल हो रही हैं, जिसे वे अपना हक मानती हैं, यह सवाल उनका है। और सवाल सिर्फ शाहीन बाग या इस प्रोटेस्ट में आने वाली महिलाओं का ही नहीं है। आगे चलकर जो महिलाएं दिहाड़ी मजदूरी पर आती हैं, नरेगा में काम करती हैं, फैक्ट्रियों में काम करती हैं, अपने छोटे-छोटे बच्चे को लेकर जाती हैं, सड़कों पे जो महिलाएं रहती हैं, सबके हकों के बारे में है। क्या बच्चों के साथ रहने वाली महिलाएं इस देश की नागरिक नहीं हैं? क्या माओं को और ख़ास तौर से गरीब माओं को अपने बच्चे को कैसे पालना है या सिखाने का काम कुछ अमीर लोग करेंगे, जिनके बच्चों को पालने वाली महिलाएं सामने रहती हैं, घर में रहती हैं? यह सवाल बहुत बड़ा है। इस सवाल को छोटा करके देखने की या सिर्फ एक घटना से जोड़ के देखने की जरूरत नहीं है। और ख़ास तौर से यहां मैं ये कहना चाहूंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से जहान के मामले को, नाजिया के मामले को देखा है, उसी तरह से उसने उन बच्चों के बारे में क्यों नहीं सोचा जिन पर कर्नाटक में सिडिशन का केस लगा है। एक मिनट के प्ले पर इतना जुल्म उन पर ढाया जा रहा है। क्या वे बच्चे हमारे अपने नहीं हैं? क्या भूख से मरने वाले बच्चे हमारे नहीं हैं?
ये जो हम सेलेक्टिव आउटक्राई करते हैं यह बहुत चिंताजनक है, क्योंकि सेलेक्टिव आउटक्राई या सेलेक्टिव हंगामा चुन चुन के कुछ वाक्यों पे जो हमारा दिल पसीजता है, इससे क्लास का मामला जुड़ा है, कास्ट का मामला जुड़ा है और निश्चित तौर पर रिलीजन का मामला जुड़ा हुआ है। यह लड़ाई बहुत बड़ी लड़ाई है। सच को सामने लाने की हमारी जो कोशिश है वह आपके साथ यूं ही बनी रहेगी। तब तक देखते रहिए खोज खबर, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।